एंड्रोइट सीखना अब हो गया है और भी असान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नितने पार्कास्ट और आपकी तमाम तर कुई रिसका रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बच आईए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेश सारी मालूमात Only on Android Blind Cafe Android Blind Cafe के चैनल पर अमर अली की जानिब से एक मरतवा फिर आपका बहुत बहुत अवी नंदन और दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि Total Commander पर पॉड़कास्ट की सीरीज जारी है तो आज मैं इसका तीसरा और आखरी पार्ट लेकर आपकी खिद्मत में हाजर हुआ हूँ जिसमें कि हम Total Commander से System Tones को किस तरह से Extract कर सकते हैं यानि के निकाल सकते हैं और Total Commander की कुछ Important Settings भी है तो इन पर गोर करेंगे आप लोगों ने अकसर महसूस किया होगा कि आपको जरूवत पढ़ती है कई बार Ring Tones, Notification Tones जो हमारी फून में By Default आती हैं तो कई लोग एक दूसरे से इनका लेंदेन करते हैं और इसी तरह से खायश होती है कि हम अपने Ring Tones को चेंज करते रहें तो टोटल कमांडर में ये बहुत ही अच्छी सहूलत मौजूद है कि हम अपने फून में मौजूद जो भी Ring Tones हैं को या कि जो भी Tones हैं ये कहें जाए वो Notification Tones हो या System की UI Tones हैं या Ring Tones हैं या Alarm Tones हैं तो इन्हें सभी को हम Extract कर सकते हैं निकाल सकते हैं या ये कहें कि इनकी Copy करके हम किसी दूसरे अपने दोस्त को दे सकते हैं तो इसी तरह से जैसे कि तमाम Applications की कुछ नव कुछ सेटिंग्स भी होती हैं तो बहुत कम दोग टोटल कमांडर की सेटिंग्स के बारे में जानते हैं लेकिन बेशक ये File Manager है लेकिन इसमें भी सेटिंग्स मौजूद हैं कुछ सेटिंग्स हैं बलकि अच्छी खासी सेटिंग्स हैं इसमें सेटिंग्स काम होता है लेकिन फिर भी यह कि कुछ एडवांस यूजर्स चाहते हैं कि कुछ चीजों को वह अपने तरीके से मैनेज करें मैंटेल करें तो उसके लिए इसमें कुछ सेटिंग्स हैं तो उन सेटिंग्स को भी आज हम देखेंगे तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली तमाम नोटिफिकेशन्स डिरेक्टली मिल सकें कि एंड्राइब ब्लैंड कैफे पर कौनसी वीडियो किस पॉड्कास्ट पर अपलोड हुई है और साथ ही हमारे वीडियो को आप लाइक और शेयर करना न भूला करें तो चलते हैं हम आज की अपनी इस पॉड्कास्ट पर सीधे टोटल कमांडर पर चलेंगे यह टोटल कमांडर को उपन कर दिया है मैंने अब यहां पर हम देखिए यह सारी चीजें देख चुके हैं इसकी तो जिरुवत मेही यह मैं दिखा चुका हम आपको यह भी दिखा दिया है यह more options इसको हम बाद में करेंगे settings इसी के अंदर है यह internal storage यह USB के लिए होता है तीसरा USB defined location यह photo folder यहां से direct भी अक्सेस कर सकते हैं अच्छा दोस्तों यह है वो option जो के system root file system root तो इसके option से यह आपको पता लग रहा है कि यह system की files का एक root है रास्ता है जहां से हम system files में जा सकते हैं file system root 2.7g slash 11.8g slash ठीक है अच्छा मैं यहां एक चीज़ बताता चलू कि यह total commander में आपको यहां system files सारी show होंगी लेकिन activity आप नहीं कर सकते तमाव files पर जितना मैंने explore किया है सिवाए ringtones यह notification tones जो भी हैं इनके अलावा कुछ और चीज़ों को हम छेड़ छाड़ नहीं कर सकते कर सकते हैं अगर आपका phone rooted हो तो जहरे application तो complete बनाई जाती है तो यह options तो मिलेंगे ही चाहे वो काम में आपके आ सके या ना आ सके और इसमेंसे यही एक option है जो हमारे काम में ठीक से आ सकता है file system roots के अंदर ringtones वाला तो अब इसको open कर लेते हैं यह open कर लिया है अब आपको नीचे चलके इसमें दो अंगलियों से थोड़ा से scroll कर दीजेगा या फिर swipe करते करते भी आप जा सकते हैं तो आपको एक option मिलेगा system यह size size के बार आपको मिलेगा system इसको हम double tap करेंगे अब हम यहाँ पर swipe करेंगे time डेगेगा जल्दी से ढूनते हैं इसको मैंने ओपन करेंगे अब इसके अंदर हमें दिखते हैं आदियो मिलना चाहिए पार आई option इसमें आदियो का है इसको ओपन करेंगे जो नहीं हुआ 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 है इसके करता हूँ इसके करेंगे करेंगे इसके की लिए अब बुएब यहां हो गया है अब इसमें चाहर आप्सटों से अकना विए नहीं देखंटे पढ़ें उर्साथ 19-15-04-34-і-m अब यहाँ से आप एक काम यह कर सकते हैं कि यह जैसे अलार्म का फोल्डर है अभी यह फोल्डर है इसके अंदर तमाम अलार्म टोन्स मिलेंगी आप यही से इसको सेलेक्ट करके और इसका बेक अप सकते हैं और या इन सब को सेलेक्ट करके इनके zip file पूरी भी बना सकते हैं या फिर एक एक का backup आप बना सकते हैं एक एक की folder आपका यहां से copy होके ऐसे ही कैसी चला जाएगा तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं हम अब हम इसको copy करते हैं copy button out of list copy slash move slash system slash media greater than greater than button हमें folder select करना पड़ेगा क्योंकि default में यही folder आएगा जो इस वक दिख राएगा और यहां पर copy नहीं हो सकता copy greater than greater than button go to folder and click ok showing not notification ring ui your 10 19 15 0 3 44 p note a lock ok button out of list and list alarms ring ui your 10 19 15 0 3 44 p go to hold on label ok slash enlist go to home folder reload go to home folder button अब हम home folder की जाते हैं internal storage 2.7 g's internal internal storage 2.7 g's internal storage 2.7 g's list ठीक है अब इसी को okay कर देते हैं slash store ok button यही पर कर देते हैं copy slash move slash storage slash emulated slash zero copy move button copy button यहां copy कर देते हैं total commander copying target file exists यह शायद पहले से copy हो रखा है तो target file exists target file exists यह option मिलें यह overwrite slash storage slash emulated slash zero slash notification slash adara dot ogg 10k march 18 2018 712 overwrite button यह overwrite का बटन मिलिया मैं overwrite कर देता हूँ copying target file exists target file exists overwrite slash storage slash em overwrite button copying target file exists यह copy target file overwrite overwrite button overwrite all button अच्छा overwrite all कर देते हैं चलिए copying total commander अब हो गया तो यह file पहले से वहां पर पड़ी हुई थी मुझे पता रही है तो अब यह बहार राल हो गया है चलिए अब यह हम आपको ringtones का दिखा देते हैं इसको हम select कर दिया copy button out of list copy slash move greater than greater than button इक एग गल्डे थान बटन गोड़र and click ok Ooy and list Ooy bring to bring no the notification alarm alarm's reload go to home folder go to home folder button गो तो हम फोल्डर पर किलिक किया है और अबसको यहीं पर ऊचे कर देंगी यह देखें यह फाइल यहां पर लहीं थी यह सक्सेस्फुली यहां से कॉपी हो गया है इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि इस तरह से नहीं कॉपी करना चाहते हैं आप कुछ टूल्ज को सेलेक्ट करना चाहते हैं तो फिर आप उस फोल्डर को ओपन कर लीगे ए इसको अलाउंस को फोल जिया यह देखे यह लिए लिए यह नाम आ रहे हैं सारी अलाउं टून के पर लिए यह यह से मैं एक से ज्यादा कॉफी करके दिखाता हूं अब यहां से मैं से रहे लें है इसको सेलेट कर दिया, इसको भी सेलेट कर दिया, इसको भी सेलेट कर दिया, इसको भी सेलेट कर दिया, चार सेलेट कर दिया, काफी है देखने के लिए, तो अब इनको हम काफी करते हैं, इसको हम जिप फाइल भी बना सकते हैं चाहें तो, लेकिन जिप का प्रोसेस थोड़ा मैं जिप करने का तरीका इछले पॉडकास्ट में बता चुका हूँ अगर वह आपको पता है तो आप जिप भी बना सकते हैं उस तरीके से यहां से तो उसको क्योंके करने में देर लगेगी एडिट बॉक्स में इसका जो रूट है वो खुद लिखना पड़ेगा डिलेट करके इसलिए मैं वह नहीं कर रहा हूँ मैं सीधे कॉपी ही करके लिखा जाता हूँ आपको अब यह कह रहा है यह जिस फोल्डर में हम है वही रूट दिखा रहा है तो हमें यह रूट चेंज करना पता है यह ज़रूर ही है अगर आपने रूट चेंज नहीं किया तो यह एरर आ जाएगी अकसर लोग यह निस्टेट करते हैं तो सही रूट आप बनाईए इसका ग्रेटर दैन बटन पर टैप किया बूट दैनल प्रेटरी जो घुट अवल्ड इसका अर्यड्याओ ठैटर लोगिव निगें अम चाहिता अनुक्त है तो आपका निलेठे हम कोई बिंदेगा तो सब्स्क्राइब ऌर्देग एक से रहे thếल कि आर्ट मुल्ड़ीट अर्ट अबड़ाओ निए द्रेवां लेड इसका एक फोल्डर हम उसके अंदर नहीं जाते हैं कर दिया अब यह दो आपना आ आपने रिंटोन्स को यह नोटिफिकेशन टोन्स यह जो भी टोन्स हम चाहें इनको हम copy कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो पूरा जो यहां का एक बार वापा सकते हैं यहां पर यह सारे फोल्डर आ रहे हैं सारे टून्स के और एक बार वापा सकते हैं हम चाहें तो पूरा का पूरा ओडियो फोल्डर जो है इसको copy कर ले तो हमारे यह अंदर जो है सारे फोल्डर समयत जैसा कि यहां पर है वैसी फोल्डर और फोल्डर के अंदर सारी फाइल्स अलग अलग सारी copy हो जाएंगी तो यह की बार में हम इसको कोपी कर सकते हैं, एक इसको कर दिया और इसको मत क्लिक करना भूलिया क्यूंकि यहां से फोल्डर से लिक करना बहुत जरूरी है जब तक फोल्डर सेलिक नहीं होगा कर नहीं हो से यह लेगार उक कर नहीं हो हुआ है अब इंटरनल में हम इसको बाहर ही करते थे कहीं अंदर नहीं जाते तो फिर मुझे मिटाना भी हो गाए इन सब को अब यह कर दिया अब वही और से आगए यह देख लिए इसको अब जो पूरा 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 आगा है अब हम आपको लिए दिखाते हैं कि जो हमने कापी इसकी है वह हमारी आहा है हम इंटरल कमांडर की हम स्क्रीन पर आ चुके हैं इसको इंटर्न स्टोरज जोपन कर दिया हो है और अब आपको दिखाते हैं कि वने काऊ बदूर्टर प्रों आपको करें है इसके अश्चेदए कि ऑसकी ऑसे गानो अ्हें तो जो दूसरा हमने किया था वह भी कहीं होगा तो उसमें टाइम वेस्ट नहीं करते हैं मुझे दियार नहीं रहा कि मैंने कहा हूं आपको दिखाते हैं कि इसकी जो सेटिंग्स भला इसमें क्या हो सकती है लेकिन है फाइल बैनेजर की सेटिंग्स हैं और वो मौर बटन पर आप डबल टेप करेंगे मौर ओप्शन इसमें देखिए पहला ओप्शन है एक्जिट नीव फॉल्डर यहां से आप नए आप बना सकते हैं यह हैं कंफिगर हैल्प हट्टें मल है यहां से आप इसकी हैल्प पढ़ सकते हैं कि किस वर्जन में क्या क्या डवलक्मेंट्में तो वो सारी help आपको मिल जाएगी यह option है configure actually तो इसका नाम असल में settings अगर रखा होता तो लोगों को असानी होती समझने में लेकिन इसका नाम configure रखा है इसको हम open करेंगे तो इसके अंदर हमें settings मिलेंगी इसको open कर दिया अब देखें ये बोला settings ठीक है about ये तो वर्जन के बारे में सारी detail है कुछ नहीं करना ठीक है ये help है यहाँ से भी आप help पर सकते है ये है general settings ये language system default तो जाहरे language system default ही रखना चाहिए वरना फिर दिककते आती है date slash time format 12 31 99 10 33 PM ये है date slash time format अब आप इस पर ध्यान दें show is a clock date slash time format 12 31 99 10 33 PM ये जो format show हो रहा है 12 31 99 तो 1991 1999 में हो सकता है बना होगा total commander I think लेकिन ना मालूम क्यों इन्होंने ये 1999 डाल रख है एर में जब तो नहीं बना होगा फैर तो anyways तो by default date इन्होंने ये दिखाई है 12 31 1999 इसका मतलब ये हुआ कि 31 मंत तो हो नहीं सकता तो date है पहले ये मंत दिखा रहे हैं फिर date दिखा रहे हैं फिर year दिखा रहे हैं जो हम लोगों के लिए थोड़ा सा इन्कन्वीनियंट है हम नॉर्मली डेट मन्त और टाइम या यूं कहें के डे मन्त टाइम और डे मन्त एयर इस तरह देखना चाहते हैं इसी तरह हम लोग यूज़ करते हैं लेकिन इसमें मन्त पहले दिखा रहे हैं तो इसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं इससे क् होगा कि जो आपके पॉल्डर्स हैं उनकी जो डेट्स वगरा हैं वो उस तरह से शो होंगी यहां से आप जैसा से सेट कर देगे पहले आपको क्या दिखना चाहिए दिन दिखना चाहिए या महीना दिखना चाहिए या साल दिखना चाहिए आप अपने हिसाब से इसकी सेट कर सकते हैं मैं इसको टेप करता हूं ठीक है यह ओपन हो गया है कुछ नहीं करना है लेंगवेज को नहीं चेड़ना यह देखे 12 31 1999 अब 12 12 मन्त मत्ला 12 यह मन्त है 31 दिसंबर दिखा रहे है 1999 तो हम इसको यह टाइम है इनका 10 33 पी एम राते साड़े दस यह दस पेटीस यह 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 यहां पर दिखा रहे सारा एक एक लेटर से किया हुआ है सारी ही आ को तो इसको आप चेड करेंगे क्योंकर यह यूज डिफाइन्ट यानी जो यूज कर रहा है वो डिफाइंड करें कि किस तरह उसको चाहिए Cheryl को अब हम इसको डिफाइंड कर सकते हैं हमने इसको चेक कर दिया तो अब यहां से हम राइट टू लेफ्ट साइट करेंगे वापिस यह टाइम यह एच आवर्स के लिए इसको कुछ नहीं करता है इसको को हम चेंज कर देंगे तो हमारा जो सिक्वेंस है वो चेंज रहा है अब यह हमने ओपन कर दिया है अब मैं यहां से करेक्टर नेविगेशन देखता हूं अब बीगिनिंग में आवे हम पहला क्या है एम की जगा हमें क्या करना है एक बार इसको राइट कर लें अब दिलीट करते इसको अब यहां पर हम दी कर देते हैं अब इसको दी कर दिया अब इसको दी कर दिया अब इस डी को मिटा कर देते हैं और यह जिहान रहा है कि वो capital में M था अब यह है M कर दिया इसको कुछ नहीं करना अब हम यहां से done कर रहे हैं अब देखे यह हो गया हमारा यह देखे हैं यह देखे हैं यह चेंग हो गया टाइम को ठीक है छोटा एम मिनिट के लिए और मन्त के लिए यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा और इसमाल एच और कैपिटल एच भी जो है वो 12 और 24 आवर्स के लिए है और कौन साथ इसके लिए वो आप देखे जी ज़बारत तो अब इसको हम सेव कर देते हैं अब यह हमने सेव कर देख लिए अब यह सही आ गया हमारा पॉर्मेट चेंज हो गया एक option यह है एक option यह है यानि किसी भी फाइल या पोल्डर के स्टार्टिंग में हम एक डॉट लगा दें तो वह फाइल हाइड हो जाती है तो आप उनको हाइड रखना चाते है शो करना चाते है उसका option है यह यह शो हो रखा है हम इसको not check कर दे not check अब उस तरह की files show नहीं होंगी जिनके स्टार्टिंग में dot लगा हुआ होता है hide files, ignore, ignore list hide files slash folders by name यह files को hide करने के लिए है by name यहाँ शायद list कुछ बना सकते हैं देख लेते हैं hide files, ignore, show in English us qwerty keyboard editing, edit box इजे लिखना पड़ेगा add selected files, button disabled selected with path, button disabled add select, editing checked, ignore these names, check box हाँ यह है इन नाम को ignore कर दीजे, यहाँ से भी आप files का फाइड कर सकते हैं छुपा सकते हैं ठीक है इनको आप यह hide files, checked, ignore these names, check box not checked, editing, edit box add selected files, button disabled selected with path, button disabled add selected, editing, not checked, ignore these hide files, ignore बाराल यहाँ से files को आप hide कर सकते हैं यह लिखना पड़ेगा path, बड़ा लंबा मैं इसको English, US, QW, edit box add back button settings language, system default, date slash time for show hidden file slash folders hide files, ignore, ignore list font and colors, configure list font and colors, showing items 1 to 9 of 19 content colors से हमें कुछ लेना देना नहीं और कुछ पता भी नहीं यह partially या फिर vision वाले लोग उनके लिए है sound slash music show in items 9 to 16 of 90 sound slash music इसके अंदर भी आप कुछ music से related चीजे हैं, उनको change कर सकते हैं sound sound slash music sound slash background notification message box and list background notification message box यानि के यह आपका जो background में जो भी आपका कुछ काम हो रहा है तो उसका notification कहा जाएगा message box तो जाहर सिवाते message के तोर पे वहां notification में शो होगा इसको नौट चेक कर रखता है इसको नौट चेक कर रखता है choose sound file यहां से आप sound file चूज कर सकते हैं background operation complete जब भी कोई background operation अगर आपका चल रहा है माली यह कोई बहुत आला कि फाइल मैंने जन्म को इतना बड़ा तो नहीं होता लेकिन फिर भी अगर कहीं बहुत बड़ी कोई zip file करने के लिए आपने लगा दी या आप चाहते हैं कि हमें कुछ tune मिल जाए तो यहां आप tune set कर सकते हैं वरना फिर tune नहीं मिलती खाली वह message में लियाता है enable not checked check box इसको भी not checked मैंने किया हुआ है choose sound file यहां से आप sound file लें लेंगे या ऐसा है यह आपको देखने की जीज़ है यह कोई जबूरी यह ठीक है play slash cue तो हम play करें या cue में लगाएं कोई music file तो उसके लिए check box हमने check यह भी ठीक है अगर किसी को cue में लगाना हो तो उसको tap कर दें तो क्यों में लगती से ली जाएंगे files एक के बाद यह पिले होती जाएंगे इसमें एक नहीं option है यह internal associations है तो यह असल में एक total commander के अंदर ही एक बना लेते हैं उसमें एक अलग से आप बना सकते हैं कि आपको उससे बाहर ना जाना पड़े जैसे memory card में किसी भी folder को आप internally उसके अंदर शो करा लेते हैं तो यह total commander के अंदर ही लेकिन काम करेगा memory card में अगर आप ऐसा करना चाहेंगे तो वहां नहीं होगा यह image thumbnails का है तो इसका भी हमें कुछ नहीं करना यह full screen है आप चाहते हैं कि हमें जो कुछ भी चीज दिख रही है पूरे screen पर दिखे even title तक भी ना दिखे तो इसको चेक कर लें इससे तो हमें तो नुक्सान नहीं है फाइदा नहीं है hide notification bar not checked check box यह hide notification bar अगर इसको चेक कर दें तो फिर आपके notification में जो चीज आती है वो फिर नहीं आएगी total commander की जैसे अगर कोई आपने इसके TC media player को यूज करते हुए और total commander को back back करके बंद कर दिया या properly उसको नहीं बंद किया तो वो notification में आपके show होता रहेगा लेकिन यहां से अगर हम इसको off कर दें तो वो अंदर खुला भी रहेगा तो फिर notification में show नहीं होगा list window arrangement show two list windows side by side or two virtual windows यह है list window arrangement अब windows को किस तरह देखना चाते हैं दो window को left right side by side देखना चाते हैं या फिर swipe करके उपर नीचे देखना चाते हैं site scroll list window arrangement show two list windows side by side or two virtual windows जैसा आप चाहें वैसा रखके site scroll enabled use wipe gesture sideways swap file panels checked check box यह तो हमारे लिए ज़रूरी है कि swipe पर हम बंद नहीं कर सकते तो swipe scroll यानि swiping जो है करके हम windows को या folders को change करते है exit via back button only in home folder show in items 11 to 17 of 19 यह एक option है आपके पास कुछ लोगों को दिक्कत आती है कि यह कहीं कहीं ले जाता है और बात सही है इस खुछ अगर हम बहुत अंदर चले जाए और बंद करना हो total commander को काफी time लगता है तो उसके लिए यहां पर आप setting कर सकते हैं कि आप किस तरह से जाना चाहते है exit exit via back button only in home folder exit via back button only in home folder exit via back button only in home folder यह यह यहां पर set हुआ है लेकिन इसके लिए और भी options available है exit via back button show in items 1 to 3 of 3 exit via back button किस तरह से exit करना चाहते है सिर्फ home folder में back button दबाए तो total commander exit हो या फिर इसको हम back button को long press करें double tap or hold तब exit हो जाए या short press यानि करने पर exit हो जाए total commander से बाहर निकल जाए यह तीन option है मैं change करके दिखाता हूँ आपको short press तो मैं नहीं करूँगा क्योंकि short press तो हमारा जो है normal use के लिए है फिर बाद फिर हम बाहर ही निकल जाएंगा long press वाला मैं change करके दिखाता हूँ आपको settings show in items 13 to 19 of 19 अब मैं इसको यहीं से long press कर दूँ side scroll enabled use white gesture sideways to swap file panel exit via back button on long press चले पहले और options देख लेते हैं आगे हम आपको दिखाएंगे root functions everywhere requires root rights यह है root functions everywhere तो यह अगर आपका phone root है तब आपके यहां काम करेगा नहीं तो यह काम नहीं करेगा root fix selinux context set default selinux context after copying the slash data slash system or slash size folders checked check box इसको तो check ही रखना है यह कुछ technical है और इसको check रखना ही है वरना फिर दिक्कत हो सकती है तो यहां configuration में यह इतना ही option थे यह पूरे हो गए अब हम आपको back वाला पहले दिखा दें यह मैंने एक बार focus किया अब मैं double tap board करूंगा देखे और यहीं से हम total commander के बाहर निकल जाएंगे total commander audio और 18 3 18 0 8 0 1 p.m. कुब कल रिकुर्टर और 18 3 18 0 7 59 p.m. मैंने जल्दी ओल्दी ओल्दी back button out of list more options button exit new call configure settings back button total commander com.rail.video अच्छा हाँ ठीक है हमें होम स्क्रीन पर लाई रहा है ठीक है जो total commander के होम स्क्रीन है वहां पर हमें ला रहा है यह अंदर से एक ही बार में हमें यहां पर ले आए तो यह पूरी तरह से बाहर नहीं नकले लिए यहां आ जाएंगे अच्छा दोस्तों इसके साथ ही इसमें एक और सेटिंग है वह भी मैं आपको दिफा देता हूँ और वह बटन हम से रहा रह गया है आपको देखें नीचे हमारे पास कुछ बटन है select copy tag delete sort यह भी एक बड़ा ही important बटन है यहां से आप अपनी कुछ settings arrange कर सकते हैं यह भी देखें sort active panel by name यह check हो रखका है यानि जो भी panel active कर रखा है आपने चाहे internal memory हो या external memory हो या USB लगा के आपने drive insert कर रखें जिस panel को आपने open कर रखा है वह आपको किस तरह दिखना की क्या बोलना की हो इसको sort active panel by name by name by extension by extension by size by date slash time by date slash time by date slash time also sort folders तो यह नोड चेक है not checked not checked also sort folders check box तो active panel के साथ folders के लिए भी है तो हम अगर इसको चेक कर लेंगे तब यह सारी जगा पर अपलाई होगा और नहीं चेक करेंगे तो फिर यह हमें यह जितने भी आप्शन सारे उपर हैं वो सारे ही आते हैं date, time, size और name तीनों आते हैं also sort folders, check box तो folders की भी position आपकी चेंज हो जाएगी जिस तरह आप चाहते हैं उस तरह से वो show हो जाएगी अब नीचे आपका है ascending button ascending order में देखना चाहते हैं यानि ओपर की तरह बढ़ते हुए जैसे A to Z या फिर descending order में देखना चाहते हैं Z to A अब मैं आपको दिखाता हूँ अभी जो हमारे folders हैं वो ascending order में हैं मैं आपको descending में पहले कर देखता हूँ पहले इसको चेक कर दिया अब यह चेक हो गया Ascending button अब descending में में कर देता हूँ Total Commander अब मैंने इसको descending में कर दिया है अब देखियो इसलिए और लिटे आगया है फोल्टे अब यहा स्वाइब और है लेंव ऊपके सब्सक्राइब स्वाइब कर रहा है बने यह अब यह एड़ हो वाइब अब जर्ट पहले हाई ठीक है यह हो गए उल्टे और हम इसको असेंड़ेंगे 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 और हम इसक अगर आप यहां पर देट करने तो यह इस तरह से आप यहां से अगर आप यहां पर देट कर ले अगर आप यहां पर देट कर देट कर देखेंगे और हम इसको डेसेंडिंग में कर देखेंगे जो सबसे लास्ट में फोल्डर बना होगा वह पहले आएगा यह देखेंगे कर जाए अब दिक्सिनरी नहीं रह गी हां पर अब डेट के हिसाब से हमारे पोल्डर से शो हँगे यह था रिंटोंस का अब मिला जो हमने कॉपी किया था कि अब्रोख सिन्भी ऑंषो सिन्भी नोद को उफे नह कर अधिन फस् sekति कंप एंट У्ल्र गांटientes से फिस्टो में एक श्रियंटो बस्क्र एल armas तो इस तरह से यह folders change हो गया मुझे तो इस तरह से दिक्कत हो जाईगी तो मैं इसको फिलगा फिर से ascending में कर लेता हूं और by name चेक कर देंगा not checked not checked not checked by name checked by name तो दोस्तों यह थी इसकी कुछ सेटिंग्स और रिंटोंस वगरा किस तरह से आप निकाल के अपने दोस्तों को दे सकते हैं तो मुझे उमीद है कि आपको यह चीज़ें समझ आ जाएंगी असानी से और अगर कोई कमी कोता ही रह गई है तो हमारे इस वीडियो के सबसे नीचे कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स जरूर करें और क्या चेंज़ेज आप चाते हैं किस पर आप पॉड़कास चाते हैं वो भी आप अपनी राय वहां पर दिया करें हम आपकी राय पर अमल करें ऐसी कोशिश को हमारी जरूर रहती है लेकिन कई वार नहीं भी कर पाते हैं तो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सबस्क्राइब नहीं कुछा किया तो प्लीज अब आप सबस्क्राइब जरूर कर लें क्योंकि यहां पर लगातार एक से एक बहतरीन पॉड़कास आती रहती है और आप अगर सबस्क्राइब कर लेंगे तो फिर उसका का पार्ट फिरी मुकमल हुआ और साथ ही टोटल कमांडर पर जो हमारी सीरीज चल रही थी पॉड़कास्ट की वो भी पूरी हुई और मुझे लगता है कि मैंने टोटल कमांडर के तकरीबन तमाम आसपेक्ट्स को कवर कर लिया है और हो सकता है कुछ एकाच चीज चूट भ क्लाइंट कैफे को देखते रहे हैं यहां पर बहुत अच्छे अच्छे वीडियोज आपके लिए मौजूद हैं जो कि टॉक बेर के साथ यहां पर पॉड़कास्ट बनाए हैं डिफरेंट अप्लिकेशन्स पर आप उनको एंज्वाइ कीजिए और पमरनी पर देए एंडॉइट सीखना अब हो गया है और भी असान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नितने पार्टकास्ट और आपकी तमाम तर कुईरिस का रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बच चाहिए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिब कीजिए धेशारी मालुमात ओनली ओन एंडॉइट ब्लाइंड कैथे